सत्य त्रिमूर्ति शिव बाबा के हम सतो प्रधान बनने वाले बाबा के बच्चे, आज हमें बाबा सतो प्रधान बनने के लिए सत्य की शक्ति, पवित्रता की शक्ति, मधुरता की शक्ति, नॉन वायलेंस डबल अहिंसक बनने की शक्ति पर ध्यान दिलवा रहे हैं। मीठे बच्चे, याद से सतो प्रधान बनने के लिए साथ साथ पढ़ाई से कमाई जमा करनी है। पढ़ाई के समय बुद्धि इधर उधर ना भागे। प्रश्न है, तुम डबल अहिंसक अननॉन वारियंस की कौन सी विजय निश्चित है और क्यों? उत्तर है, तुम बच्चे जो माया पर जीत पाने का पुरुषार्थ कर रहे हो, तुम्हारा लक्ष्य है हम रावण से अपना राज्य लेकर के ही छोड़ेंगे। ये भी ड्रामा में युक्ति रची हुई है। तुम्हारी विजय निश्चित है, क्यों? कि तुम्हारे साथ साक्षात परम पिता परमात्मा है। तुम योग बल से विजय पाते हो। मनमना भाव के मंत्र से तुम्हें राजाई मिलती है। तुम आधा कल्प राज्य करेंगे। गीत है, मुखड़ा देख ले प्राणी जरा दर्पण में, देख ले कितना पुण्य है कितना पाप तेरे जीवन में। ओम शांति।
मीठे मीठे बच्चे जब सामने बैठे रहते हैं तो समझते हैं बाबा पढ़ा रहे हैं। बराबर कोई हमारा साकार टीचर नहीं है। हमको पढ़ाने वाला ज्ञान का सागर बाबा है, ये तो पक्का निश्चय है। वो हमारा बाप भी है। जब पढ़ाई पढ़ते हैं तो पढ़ाई पर अटेंशन रहता है। स्टूडेंट अपने स्कूल में बैठे होंगे तो टीचर याद आएगा ना, अटेंशन टीचर पर जाएगा ना कि बाप, क्योंकि स्कूल में बैठे हैं। तुम भी जानते हो बाबा टीचर भी है। नाम को तो नहीं पकड़ना ना, नाम पर तो फोकस नहीं रखना है। हाँ, ध्यान में रखना है कि हम आत्मा हैं और बाप से सुन रही हैं। ये अवेयरनेस, हम आत्मा हैं, परमपिता परमात्मा से पढ़ रहे हैं। ये तो कभी भी नहीं होता, ना सतयुग में ना कलयुग में। कलयुग में भी नहीं होता। शास्त्र पोथियां पुस्तक पढ़ते हैं, फलाना सुना रहा है। सतयुग में भी पढ़ाने वाला टीचर रहता है, याद परमात्मा याद नहीं रहता। ये सिर्फ संगम युग पर ही होता है, एक ही बारी। तुम अपने को आत्मा समझते हो। हमारा बाप इस समय टीचर है, क्योंकि हमको पढ़ाते हैं। है हमारा परम पिता, पर पढ़ाई पढ़ा रहे हैं, इसलिए हमारा शिक्षक है। खाली पिता का तो लापरवाह हो जाएंगे ना, केयरलेस हो सकते हैं स्टडी में। वो पढ़ाते हैं हमको, वो दोनों काम करते हैं। आत्मा पढ़ती है शिव बाबा से, ये भी योग और पढ़ाई हो जाती है ना। पढ़ती आत्मा है, पढ़ाते परमात्मा है। इसमें और कोई जास्ती फायदा है? इसमें तो और ही जास्ती फायदा है, जबकि तुम सन्मुख हो। डायरेक्टली हम भगवान से पढ़ रहे हैं, फेस टू फेस पढ़ रहे हैं।
तुम बच्चे अच्छी रीति याद में रहेंगे, कर्मातीत अवस्था में पहुंचेंगे तो वो भी जैसे पवित्रता की ताकत मिलती है। शिव बाबा हमको पढ़ाते हैं, ये तुम्हारा योग भी है और कमाई भी है। आत्मा को ही सतो प्रधान बनना है ना, तो तुम सतो प्रधान भी बन रहे हो और धन भी ले रहे हो, कमाई भी है। और फिर परमपिता परमात्मा पढ़ाई का लक्ष्य पवित्रता है, योग सिखा रहे हैं तो पवित्र भी बन रहे हैं, ताकत मिलती है पवित्र बनने की। आत्मा को ही सतो प्रधान बनना है। तुम सतो प्रधान भी बन रहे हो और धन भी ले रहे हो, पर अपने को आत्मा जरूर समझना है। बुद्धि भागनी नहीं चाहिए। यहाँ बैठते हो तो बुद्धि में ये रहे कि शिव बाबा पढ़ाने के लिए टीचर रूप में आया कि आया, वही नॉलेजफुल है, वही हमको पढ़ा रहे हैं। बाप को याद करना है। सुदर्शन चक्रधारी भी हम हैं, लाइट हाउस भी हैं। एक आंख में शांति धाम, एक आंख में जीवन मुक्ति धाम। इन आंखों की बात नहीं है। आत्मा का तीसरा नेत्र कहा जाता है, आत्मा को तीसरा नेत्र कहा जाता है। सभी आत्माएं सुन रही हैं। जब शरीर छोड़ेंगे तो आत्मा में संस्कार जो है ना ज्ञान के, purity के, जब शरीर छोड़ेंगे तो आत्मा ये संस्कार होंगे। अभी तुम बाप से योग लगाते हो, अभी योग लगाते हैं। सतयुग से लेकर तुम वियोगी थे, अर्थात बाप से योग नहीं था।
संबंध भी नहीं था, पहचान भी नहीं थी। अभी तुम योगी बनते हो, बाप समान। योग सिखाने वाला है ईश्वर, उनको कहा जाता है योगेश्वर। तुम भी योगेश्वर के बच्चे हो। उनको यानी परमात्मा को योग लगाना नहीं है, वो तो योग सिखलाने वाला परमपिता परमात्मा है। तो हम बाबा कहते तुम एक एक योगेश्वर योगेश्वरी बनते हो, फिर राज राजेश्वरी बनेंगे। योग योगेश्वरी हम क्यों हैं, राज राजेश्वरी कैसे हैं कि ईश्वर ने हमको राजयोग सिखाया और ईश्वर ही हम, हम ईश्वर से ही योग लगा रहे हैं। तो हम योग लगाने वाले, योग सिखाने वाले के साथ योग है, योग लगाने वालों का। इसलिए हम एक योगेश्वर से योगेश्वरी बनते हैं। योग सिखाने वाला ईश्वर है, खुद नहीं सीखता है, सिखलाते हैं। राजयोग सीख के राज राजेश्वरी भी हम ही बनते हैं। कृष्ण की आत्मा भी अंत जन्म में, लास्ट जन्म में संगम युग पर योग सीख फिर सतयुग में कृष्ण बनती है ना। इसलिए कृष्ण को भी योगेश्वर कह देते हैं, क्योंकि कृष्ण की आत्मा भी तो सीख रही है ना। योगेश्वर से, योग सिखाने वाले ईश्वर से योग सीख कृष्ण पद पाती है। तो बाबा कहते इनका नाम जिसने योग सीखा और जिनके तन में परमात्मा ने बैठ के योग सिखाया, उनका नाम फिर बाप ने ब्रह्मा रखा है। पहले तो लौकिक नाम था ना, ब्रह्मा नाम नहीं था। फिर मरजीवा बने, यानी पुराना नाम दादा लेखराज से हम्म, हम्म, लक इतना श्रेष्ठ, भाग्य इतना श्रेष्ठ, नया जीवन मिला। ब्रह्म, ब्रह्म, ये ब्रह्मा भी ब्राह्मण बना। तो पहले लौकिक नाम था, फिर मर जीवा बने। आत्मा को ही बाप का बनना है ना, यानी बाप के बने तो पुराना जन्म समाप्त।
कहने का मतलब क्या हुआ? बाबा का बनना, जैसे बच्चा को बाप मिला, बाप को बच्चा मिला तो नया जन्म हो गया ना। तो बाप के बने तो मर गए ना, पिछला जन्म तो नहीं रहा। तो तुम भी बाप द्वारा सीखते हो, इसलिए हम भी ब्राह्मण हैं, मर जीवा जन्म। पुरानी दुनिया से मर के नया जीवन मिला, नया जीवन मिला मीन्स पुराना जीवन समाप्त। तो अभी नए जीवन से योग सीख रहे हो। तो बाबा ने बताया ना, आत्मा का स्वधर्म शांत है, तुम आत्मा पवित्र बन जाती हो, सतो प्रधान बन जाते हो। तो इन संस्कारों से ही तुम जाएंगे शांति धाम में। फिर सतयुग में फिर नया पाठ प्रारब्ध का इमर्ज होगा। अभी की पढ़ाई का रिवॉर्ड, वहाँ ये बातें याद नहीं रहेंगी, ये ज्ञान योग की पढ़ाई याद नहीं रहेगी। ये अभी बाप समझाते हैं, अभी पाठ पूरा होता है, फिर नए सिरे से शुरू होगा। जैसे बाप को संकल्प उठा कि मैं जाऊं, शिव बाबा ने प्रवेश किया, संकल्प हुआ कि अब मैं बच्चों के पास साकार सृष्टि पर आऊं, मैं जाऊं, तो बाप कहते मैं आता हूं, प्रवेश करता हूं, और मेरी वाणी चलनी शुरू हो जाती है। प्रवेश करता हूं तो मुख खुलता है, भगवान वाच्य, भगवान वचन उच्चारते हैं, यानी वाणी चलना शुरू हो जाती है। वहाँ तो शांति में है, परम धाम में तो आवाज़ नहीं है। फिर ड्रामा अनुसार उनका पाठ शुरू होता है। आने का तो संकल्प उठता है, पर ज्ञान सुनाने का पाठ फिर यहाँ खुलता है। परम धाम में ज्ञान नहीं है, सुनाना नहीं है ज्ञान, कोई सुनने वाले के ऑर्गन्स भी नहीं है, आत्मा के शरीर ही नहीं है। फिर यहाँ आकर पाठ बजाते हैं, तुम्हारी आत्माएं भी सुनती हैं। नंबरवार पुरुषार्थ अनुसार कला पहले मिसल।
दिन प्रतिदिन वृद्धि को पाते जाएंगे, बच्चे बढ़ते जाएंगे। एक दिन तुमको बड़े रॉयल हॉल भी मिलेंगे जिसमें बड़े बड़े लोग आएंगे, सब इकट्ठे बैठ सुनेंगे। दिन प्रतिदिन शाहूकार भी रंग होते जाएंगे। अभी जो बहुत शाहूकार हैं वो भी ऑर्डिनरी गरीब हो जाएंगे। और बराबर अब तो देखो ना, नया साधन तो कुछ है नहीं कमाई का, पुरानी कमाई स्टॉक कहाँ तक चलेगा। बड़े बड़े हॉल हैं, किस काम आएंगे। नेचुरल क्लाइमेटीज तो आनी है, शाहूकार भी रंग होते जाएंगे, पेट पीठ से लग जाएगा, यानी खाने के लिए भी मुश्किल मिलेगा। ऐसी आफतें आने हैं। मूसलाधार बरसात पड़ेगी तो सारी खेती आदि पानी में डूब जाएगी ना, अनाज मिलेगा ही नहीं। नेचुरल क्लाइमेटीज भी आनी है, विनाश होना है। नेचुरल क्लाइमेटीज कहा जाता है इसको, कुदरती आपदाएं कहा जाता है। बुद्धि कहती है विनाश होना है ज़रूर, और फिर विदेश उस तरफ के लिए एटम बॉम्ब्स तैयार हो रहे हैं। और नेचुरल क्लाइमेटीज के लिए फिर यहाँ भारत के लिए बाबा कहते हैं इस तरफ है नेचुरल क्लाइमेटीज, उस तरफ है एटॉमिक एनर्जी। पर बाबा कहते हैं तुम्हारी अवस्था बिल्कुल अचल अडोल रहनी चाहिए। परिस्थितियां आएंगी पर आत्मा को अंगल मिस अंगद मिसल, कोई पैर हिला नहीं सका। अंगद मिसल, अंदर का अंगद का मिसाल है, कोई इसको हिला ना सका। भाव क्या है? बाबा कहते हैं तुमको अपनी अवस्था पक्की करनी है। मैं आत्मा हूँ, शरीर का शरीर का भान टूटता जाए। सतयुग में तो जब ऑटोमेटिकली समय होता है शरीर छोड़ने का, आयु पूरी होती है, तो साक्षात्कार होता है कि अभी हमको ये शरीर छोड़ जाए बच्चा बनना है।
एक शरीर छोड़ दूसरे में प्रवेश करते हैं। सजाएं आदि तो कुछ है ही नहीं। दिन प्रतिदिन तुम नज़दीक आते जाएंगे, यानी लास्ट सीन के नज़दीक आते जाएंगे। ड्रामा का एंड लास्ट सीन आएगा। बाप कहते हैं मेरे में जो पार्ट भरा हुआ है वो खुलता जाएगा, बच्चों को बताते रहेंगे, ज्ञान क्लियर करते जाएंगे ना। फिर बाप का पार्ट पूरा होगा तो तुम्हारा भी पार्ट पूरा हो जाएगा। बाबा फिर बाकी बच्चों को ज्ञान सृष्टि के आदि मध्य अंत का ज्ञान नहीं सुनाएंगे तो तुम्हारा पार्ट भी पूरा हो जाएगा। फिर तुम्हारा सतयुग का पार्ट शुरू होगा, घर वापस जाएंगे, फिर नई दुनिया का पार्ट शुरू होगा। अभी तुमको अपना राज्य लेना है। ये ड्रामा बड़ा युक्ति से बना हुआ है। तुम माया पर जीत पाते हो, इसमें भी टाइम लगता है। बाकी जिनके पास वैभव सुख सुविधाएं हैं वो लोग तो एक तरफ समझते हैं हम स्वर्ग में बैठे हैं, सुख धाम बन गया है। फिर दूसरी तरफ ये गीत भी है, भारत की हालत सुनाते हैं, देखते रहे संसार की हालत क्या हो गई भगवान, उसके बारे में भी वर्णन करते हैं। तुम जानते हो ये तो और ही तमो प्रधान बन गए हैं। ड्रामा अनुसार तमो प्रधान भी जोर से होते जाते हैं, यानी फुल फोर्स से आत्मा की शक्ति कम होती जाती है, इम्प्योर बनते जाते हैं। तुम अब सतो प्रधान बन रहे हो। तो जितनी जितनी अपनी सतो प्रधानता की स्टेज को पहुंचते जाएंगे, अचीव करते जाएंगे, नजदीक आते जाएंगे, तो आखिर विजय तो तुम्हारी होनी ही है। हाहाकार हाहाकार के बाद जय जयकार होगी। घी आदि, घी की नदियां बहेंगी, वहां घी आदि खरीद करना नहीं पड़ता।
सबके पास अपनी फर्स्ट क्लास गौएं, फर्स्ट क्लास गायें होती हैं, काउज होती हैं, गौएं होती हैं। तुम कितने ऊंच बनते हो। तुम जानते हो वर्ल्ड की हिस्ट्री ज्योग्राफी फिर रिपीट होती है। बाप आकर वर्ल्ड की हिस्ट्री रिपीट करते हैं, यानी फिर से स्वर्ग बनाते हैं। बाप आकर स्वर्ग की हिस्ट्री रिपीट करते हैं, इसलिए बाबा ने कहा है ये भी बोर्ड पर लिख दो, वर्ल्ड की हिस्ट्री ज्योग्राफी कैसे रिपीट होती है, आकर के समझो। जो सेंसिबल होगा कहेगा रिपीट माना यानी अभी आयरन एज है तो ज़रूर गोल्डन एज आएगी ना। सेंसिबल होगा तो कहेगा अभी आयरन एज है तो ज़रूर गोल्डन एज रिपीट होगा। कोई तो कहेंगे सृष्टि चक्र लाखों वर्ष का है, अभी कैसे रिपीट होगा। यहाँ सूर्यवंशी चंद्रवंशी की भी हिस्ट्री तो है नहीं, वो भी सूर्यवंशी चंद्रवंशी की हिस्ट्री भी भूल गए हैं, तो फिर से सूर्यवंशी राज होगा ना। अंत तक ये चक्कर कैसे रिपीट होता है वह भी जानते नहीं कि इन्हों का राज फिर कब होगा। राम राज को जानते नहीं, तो क्योंकि परमात्मा बाप को नहीं जानते तो चक्कर का ज्ञान ही नहीं है, इसलिए रेपिटेशन की पहचान नहीं है अथवा ज्ञान नहीं है। अभी तुम्हारे साथ बाप है, स्वयं भगवान हमारे साथ है। जिस तरफ साक्षात परम पिता परमात्मा बाप है उनकी जरूर विजय होनी है। परमात्मा स्वयं साथ है तो विजय होनी ही है। बाप कोई हिंसा थोड़ी कराएंगे, किसको मारना तो हिंसा है ना। तो परमात्मा ने अहिंसक बनने का ज्ञान दिया, और वो भी सबसे बड़ी हिंसा कौन सी है जो स्टॉप करनी है?
सबसे बड़ी हिंसा है काम विकार, क्योंकि उससे आत्मा की शक्ति, पवित्रता, सम्मान, रिस्पेक्ट सब खत्म हो जाता है। तो बाबा कहते हैं इसको मारना भी हिंसा है और विकार भी हिंसा है, काम विकार है। सबसे बड़ी हिंसा है काम कटारी चलाना। तुम अभी डबल हिंसक बन रहे हो, न काम विकार न क्रोध विकार। वहां है ही अहिंसा परमो देवी देवता धर्म। देवी देवताओं का परम धर्म, श्रेष्ठ धर्म है ही अहिंसा। वहां ना लड़ते हैं ना विकार में जाते हैं। वो निर्विकारी देवताएं हैं, लड़ाई भी नहीं है, कोई असुर नहीं है वहां पर, कोई राक्षस नहीं है जो लड़ना पड़े। और निर्विकारी संपूर्ण पवित्र सतो प्रधान पवित्र जीवन है। उनके चित्रों को भी कितना प्यार से पूजते हैं। बर्थडे होता है तो सारा दिन व्रत रखेंगे, नवरात्रि के दिन हो गए तो पवित्रता का व्रत रखेंगे, कोशिश करके पवित्र रहेंगे, विकारी नहीं बनेंगे। वहां ना लड़ते हैं ना विकार में जाते हैं। अभी तुम्हारा योग बल है, परंतु इसको न समझने के कारण शास्त्रों में और असुरों में देवताओं की लड़ाई लिख दी है, वो हिंसक लड़ाई दिखा दी है। हमारे अंदर आसुरी वृत्ति को हम जीतते हैं, स्वदर्शन चक्कर से विकारों का गला काटते हैं। स्वदर्शन, अपना दर्शन किया कि मैं तो कितनी दिव्य आत्मा थी, अभी मैं कैसी पतित बन गई हूँ, फिर से मुझे वो देवता बनना है। स्वमान से, सतधर्म से, आत्मिक स्मृति के शक्ति से, समर्थी से, पवित्रता के बल से अपवित्रता को खत्म करते हैं। इसको कोई इसमें हिंसा की बात नहीं है। अभी तुम्हारा तो योग बल है, परंतु इनको न समझने के कारण शास्त्रों में असुरों और देवताओं की लड़ाई लिख दी है। हिंसा को, अहिंसा को तो कोई जानते ही नहीं है कि पवित्रता ही अहिंसा है, सत्यता ही अहिंसा है, ये तुम ही जानते हो। और तुम विजय पा-, विजय पाते हो विकारों पर। युद्ध है आंतरिक, ये युद्ध है आसुरी वृत्तियों से। तुम हो इनकॉग्निटो वॉरियर्स, Unknown unknown warriors but very well known. तुमको कोई वॉरियर समझेंगे? देवताओं की महिमा कितनी है, पूजा उनकी कितनी है, परंतु उन्होंने कैसे माया पर जीत पाई कोई नहीं जानता। तुम हो अननोन वॉरियर्स, तुमको कोई वॉरियर्स समझेंगे? तुम्हारे द्वारा सबको मन मना भव का पैगाम मिलेगा। भगवान को याद करो, मन परमात्मा में ही लगाओ। ये है महामंत्र। मनुष्य इन बातों को समझते नहीं। सतयुग में ये मंत्र होता नहीं। मुझे एक को याद करो, मन मना भव, मन मना भव, मत भक्तो मध्याजी भव, माम नमस्करो। मुझे लक्ष्य को सामने रखो, पवित्र बनो, योगी बनो, ये मंत्र नहीं होगा। वहां तो प्रारब्ध प्राप्त हो गई ना। मंत्र से तुमने राजाई पाई, फिर दरकार नहीं है ये पाठ पढ़ने की। तुम जानते हो हम कैसे चक्कर लगा कर आए हैं, कलयुग के अंत में पहुंचे हैं, संगम पर खड़े हैं, फिर बाबा महामंत्र देते हैं, फिर हम आधा कल-, कल्प राज्य करेंगे। अब तुमको दैवी गुण धारण करने और कराने हैं। बाबा राय देते हैं, अपना चार्ट रखने से तुमको बहुत मजा आएगा। रजिस्टर में गुड गुड बेटर बेस्ट होता है ना, तुम खुद भी फील करते हो। कोई अच्छा पढ़ते हैं, कोई का टेंशन नहीं रहता है तो फेल हो जाते हैं। ये फिर बेहद की पढ़ाई है। बाप हमारा बाप भी है, टीचर भी है, गुरु भी है, तीनों पार्ट इकट्ठे प्ले करते हैं। ये एक ही बाप है जो कहते हैं मर जीवा बनो, पुराने को let go of the old world, पुराने को से को भूलो, पुराने को छोड़ो, नए नए जन्म की खुशी में रहो, मर जीवा बन जाओ। तुम अपने को आत्मा समझ बाप को याद करो। बाप कहते हैं मैं तुम्हारा बाप हूँ, ब्रह्मा द्वारा राज देता हूँ। ये हो गया बीच में दलाल, ये इंस्ट्रूमेंट, तो इनसे योग नहीं लगाना है।
अभी तुम्हारी बुद्धि शिव बाबा के साथ है। ब्रह्मा द्वारा मैं ज्ञान सुनाता हूँ, योग ब्रह्मा को से नहीं लगाना है, ब्रह्मा के चरित्र को फॉलो करना है, याद शिव बाबा को करना है। अभी तुम्हारी बुद्धि लगी है उस अपने पतियों के पति शिव साजन के साथ। इन द्वारा तुमको हम अपना बनाते हैं। कहते हैं अपने को आत्मा समझ मुझे याद करो, अपने को आत्मा समझ मुझे याद करो। हम आत्मा ने पाठ पूरा किया, अब बाप के पास जाना है घर। अभी तो सारी सृष्टि तमो प्रधान है, पांच तत्व भी तमो प्रधान है, वह सब कुछ नया होगा। यहाँ तो देखो हीरे जवाहरात आदि कुछ भी नहीं है। सतयुग में फिर कहाँ से आते हैं? बाबा ने कहा ये फिर से आ, यही जो भक खाने भरपूर थी, खानियाँ माइंड्स भरपूर थी, वो खाली हो गई। अब फिर से जब भरतू हो जाती हैं तो फिर खान से वे हीरे मोती फिर निकल आते हैं। बाबा ने कहा खोदने भी नहीं पड़ते हैं। अभी तो फिर भी बाबा ने कहा खानों से खोद लेकर के खोद करते हैं, पर बाबा ने कहा इतने स्पष्ट होते हैं कि सरफेस पर तुमको मिल जाएंगे। विचार करो, सब चीज़ें होंगी ना। लाइट आदि भी जैसे नेचुरल रहती है, साइंस से यहाँ सीखते रहते हैं, वहाँ ये काम आती है। हेलीकॉप्टर खड़े होंगे, बटन दबाया ये चला, यानी विमान होंगे वहाँ पर, देवताओं के विमान दिखाते हैं ना, कोई तकलीफ नहीं। वहाँ सब फुल प्रूफ होता है, कभी मशीन आदि खराब हो ना सके। घर में बैठे सेकंड में स्कूल में वह घूमने फिरने पहुंचते हैं, विमानों में ही घूमते हैं। प्रजा के लिए फिर उनसे कम होंगे, तुम्हारे लिए वहाँ सब सुख होते हैं। अकाले मृत्यु वहाँ हो नहीं सकता। तो बच्चों को कितना अटेंशन देना चाहिए। माया का भी बहुत जोर है, ये माया का अंतिम पंप है, अंतिम आखिरी शो है। लड़ाई में देखो कितने मरते हैं, लड़ाई बंद होती नहीं। कहाँ इतनी सारी दुनिया, कहाँ सिर्फ एक ही स्वर्ग होगा।
वहां ऐसे थोड़ी कहेंगे गंगा पतित पावनी है, वहां भक्ति मार्ग की कोई बात ही नहीं। यहाँ तो देखो गंगा में, हरिद्वार में भी ना सारे शहर का किचरा पड़ता रहता है, बॉम्बे का सारा किचरा सागर में बह जाता है। भक्ति में तुम बड़े बड़े मंदिर बनाते हो, हीरे जवाहरातों का सुख तो वहां रहता है ना। तो तीन युग तक थ्री क्वार्टर्स, पौना हिस्सा सुख है, बाकी क्वार्टर्स है दुख, यानी फोर्थ पार्ट है दुख, ट्वेंटी फाइव परसेंट लास्ट में। अगर आधा आधा हो तो फिर मजा ही ना रहे, आधा समय सुख आधा समय दुख, ऐसे नहीं है। भक्ति मार्ग में भी तुम बहुत सुखी रहते हो। फिर बाद में भाई मंदिर कोई शुरू में द्वापर में तो नहीं लूटा ना, पीछे मंदिरों आदि को भी लूटते हैं। सतयुग में तो तुम कितने शाहूकार हो, बहुतों को खुशी होनी चाहिए। एम ऑब्जेक्ट तो सामने खड़ा है ना, हमको फिर ऐसा बनना है, हम ये इतने ऊंचे थे। बाबा कहते हैं मामा बाबा का, माँ बाप का तो सर्टन है, खुशी है, हमको ये कल बनना है। गाया जाता है खुशी जैसी खुराक नहीं, खुशी जैसी खुराक नहीं। योग से आयु बढ़ती है, तो आयु लंबी, जीवन बड़ा सुखी और खुश। अभी आत्मा को स्व का दर्शन हुआ है कि हम चौरासी का चक्कर लगाते हैं, इतना पार्ट बजाते हैं। ड्रामा में हमारा कितना समय का पार्ट है। परम धाम से सब आत्मा एक्टर्स नीचे आ जाएंगे तो बाप सबको ले जाएंगे। शिव की बारात कहते हैं ना, ये सब तुम जानते हो। जो बाबा ज्ञान दे रहे हैं अब बच्चों को समझ है, अब घर वापस इकट्ठा जाना है, ये तुम सब जानते हो। नंबर वार पुरुषार्थ अनुसार फिर से स्वर्ग में आना है, जाना है, फिर से सुखधाम में आना है।
जितना तुम याद में रहेंगे उतना खुशी में रहेंगे। जितना याद में रहेंगे उतना खुशी में रहेंगे। दिन प्रतिदिन फील करते रहेंगे, क्योंकि वो बाप का नजदीक का संबंध का सुख महसूस होगा ना। फील करते रहेंगे। क्यों? कि सिखलाने वाला तो बाप है ना, परमपिता परमात्मा खुद है ना, परमात्मा हमारा शिक्षक है। ये भी सिखाते रहते हैं। ब्रह्मा बाबा भी अपने अनुभव से क्या किस कर्म से कौन सा फायदा है, किस भूल से कौन सी कौन सा नुकसान है, अटेंशन और चेकिंग से आत्मा को कितनी उन्नति होती है। ब्रह्मा बाबा भी पढ़ाई पढ़ करके हमको बहुत कुछ सिखाते हैं, समझाते हैं। बाबा ने कहा कि ब्रह्मा बाबा क्योंकि एक्सपेरिमेंट करके फॉरेन एक्सपीरियंस करते हैं और अनुभव वो कर लेते हैं जो बाबा ने कहा, तो शिव बाबा से पूछने की बार बार जरूरत नहीं रहती। और हम क्योंकि सुनते हैं, अभ्यास नहीं करते, अभ्यास नहीं तो अनुभव भी नहीं है, और अनुभव नहीं है तो बार बार वही बात पूछते हैं, योग कैसे लगाएं, योग कैसे लगाएं। और बाबा अपना अनुभव बताते हैं, मैं योग कैसे लगाता हूँ, कितना खुश रहता हूँ, हर सर्व संबंध बाबा से महसूस करता हूँ। तो बाबा कहते हैं ब्रह्मा को फिर पूछने की दरकार नहीं रहती, पूछते तो तुम हो, ये तो सुनते ही है ना। तो फिर बाप रिस्पॉन्स देते हैं और ये भी सुनते हैं। फिर तुमने पूछा, शिव बाबा ने जवाब दिया, ब्रह्मा बाबा ने कहा मैं भी सुन लेता हूँ तुम्हारे प्रश्नों का उत्तर। तो बाबा को भी कुछ पूछने की दरकार दरकार ही नहीं रहती है। इनकी एक्टिविटी कितनी वंडरफुल है। ये भी याद में रहते हैं, ब्रह्मा बाबा याद करते हैं, फिर बच्चों को वर्णन करके सुनाते हैं, अनुभव सुनाते हैं ब्रह्मा बाबा। बाबा हमको खिलाते हैं, बाबा के साथ खाता हूँ मैं, उनको अपना रथ देता हूँ, मैं किराए पर मकान देता हूँ, या शरीर रूपी रथ में वो सारथी बनते हैं, सवारी करते हैं, तो क्यों नहीं खिलाएंगे।
फिर जब ये समझा ये अश्वमेध यज्ञ रचा है तो ये शरीर घोड़ा है, शिव बाबा इस पर सवार है, तो बाबा कहते तो ह्यूमन अश्व है, ह्यूमन घोड़ा है। शिव बाबा कहा मैं रथ हूँ। ये ख्याल रहने से भी शिव बाबा की याद रहेगी, याद से ही फायदा है। फिर कैसे याद करना चाहिए? बाबा कहते भंडारे में भोजन बनाते हो तो समझो हम शिव बाबा के बच्चों के लिए बनाते हैं, बस बाबा के बच्चों के लिए बनाते हैं। खुद भी शिव बाबा के बच्चे हैं, हम भी बाबा के बच्चे हैं, ये भी बाबा के बच्चे हैं। तो ऐसे याद करने से भी फायदा है। सबसे जास्ती पद उनको मिलेगा जो याद में रह कर्मातीत अवस्था को पाते हैं और सर्विस भी करते हैं। योग में रह करके कर्म भी करते हैं और सेवा भी करते हैं। ये बाबा भी बहुत सर्विस करते हैं ना, इनकी बेहद की सर्विस है, तुम हद की सर्विस करते हो। सर्विस से इनको इनको भी पद मिलता है। तो शिव बाबा कहते हैं ऐसे ऐसे करो जैसे बाबा हम बच्चों को राय देते हैं। बाबा कहते हैं राय तो ब्रह्मा को भी मैं ऐसे ही देता हूँ, इनको भी तो राय देते हैं। तूफान तो बच्चों को आते हैं, तो सिवाय याद के कर्म इंद्रियां वश करना मुश्किल है। याद से ही बेड़ा पार होना है। ये शिव बाबा कहते हैं या ब्रह्मा बाबा कहते हैं? अब शिव बाबा डायरेक्शन दे रहे हैं, ब्रह्मा बाबा अपना अनुभव सुना रहे हैं। मुख तो एक ही है, सेंटेंस भी एक ही है। ये समझना भी मुश्किल हो जाता है, क्योंकि बाबा इतना ब्रह्मा बाबा का अनुभव, एक्सपीरियंस का, और शिव बाबा भी डायरेक्शन दे रहे हैं, इसलिए महीन बुद्धि चाहिए। इसमें बड़ी महीन बुद्धि चाहिए समझने की, कैच करने की। अच्छा, मीठे मीठे सिकी लदे बच्चों प्रति मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। हम रूहानी बच्चों की रूहानी बाप दादा को याद प्यार, गुड मॉर्निंग और नमस्ते नमस्ते।
धारणा के लिए मुख्य सार, इस समय पूरा पूरा मर जीवा बनना है, पूरा पूरा मर जीवा बनना है। पढ़ाई अच्छी तरह से पढ़नी है, अपना चार्ट व रजिस्टर रखना है, अपना चार्ट व रजिस्टर रखना है। याद में रहे अपनी कर्मातीत अवस्था बनानी है, याद में रहे अपनी कर्मातीत अवस्था बनानी है। सेकंड पॉइंट, अंतिम विनाश की सीन देखने के लिए हिम्मतवान बनना है। मैं आत्मा हूँ, इस अभ्यास से शरीर का भान टूटता जाए। वरदान, किसी भी विकराल समस्या को शीतल बनाने वाले संपूर्ण निश्चय बुद्धि भव। एक्सप्लेनेशन, जैसे बाप में निश्चय है वैसे स्वयं में और ड्रामा में भी संपूर्ण निश्चय हो। स्वयं में यदि कमजोरी का संकल्प उत्पन्न होता है तो कमजोरी के संस्कार बन जाते हैं। इसलिए व्यर्थ संकल्प रूपी कमजोरी के जर्म्स अपने अंदर प्रवेश नहीं होने देना। व्यर्थ संकल्प रूपी कमजोरी के जर्म्स, बीमारी अपने अंदर प्रवेश नहीं होने देना। बाप में निश्चय और ड्रामा का साक्षीपन की स्टेज, साथ साथ जो ड्रामा की सीन देखते हो तो हलचल की सीन में भी कल्याण का अनुभव हो। हलचल की सीन में भी कल्याण का अनुभव हो, वातावरण हिलाने वाला हो, समस्या विकराल हो, बड़ी भयानक हो, लेकिन सदा निश्चय बुद्धि विजयी बनो तो विकराल समस्या भी शीतल हो जाएगी।
वो क्रोध की, अहम की, अग्नि वाली समस्या, विकराल अवस्था भी शीतल हो जाएगी, भयानक भी शीतल हो जाएगी। स्लोगन, जिसका बाप और सेवा से प्यार है उसे परिवार का प्यार स्वतः मिलता है। जिसका बाप और सेवा से प्यार है उसे परिवार का प्यार स्वतः मिलता है। ओम शांति।